हाय एवरीवन, तो आइए हम क्लास इलेवन के जो है coordinate geometry टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। पहले हम इसके बारे में सीखते हैं, ठीक है। इसका थोड़ा इंट्रोडक्शन लेते हैं, ध्यान देना। coordinate geometry, ध्यान देना, coordinate geometry हम एक ऐसे geometry के बारे में सीखने जा रहे हैं जो क्या है कि किसी plane पे दो कोऑर्डिनेट मतलब होता है दो perpendicular लाइन के द्वारा जो बना हुआ plane है, हम उस पर अपने geometry को जो है स्टडी करेंगे, ठीक है। तो ध्यान देना यहाँ पर coordinate geometry हम क्या करते थे, तो पहले जो है हम number line, पहले जो है जब हम नंबर सिस्टम में देखे थे हम एक number line मानते थे, ठीक है। तो उस पर हम क्या करते थे, अपना जीरो को origin मान के इस तरह से नंबर्स को प्लाट करते थे, ठीक, इस तरीके से। अब जरूरी नहीं कि इसके बीच सिर्फ इंटीजर ही हो, यहाँ पर बहुत सारे रेशनल इरेशनल बहुत सारे नंबर्स हो सकते हैं, ठीक है। लेकिन अब हम क्या करने वाले हैं कि हम ऐसे ही एक और perpendicular लाइन जो है इस पे जो है इसके origin से जाते हुए अटैच करेंगे, ठीक। ध्यान देना, ऐसे सेम number line, वही number line जस्ट इसके परपेंडिकुलर हम जो है एक और यहाँ से अटैच कर देंगे। तो उस समय जो ये कटा हुआ भाग आएगा इसका नाम है origin. पहले भी इसका नाम origin था, अब भी इसका नाम origin रख रहे हैं। origin मतलब यहाँ से हम ओरिजिनेट करेंगे, यहाँ से हम शुरुआत करेंगे, जो भी काम करना स्टार्ट करेंगे यहाँ से हम शुरुआत करेंगे। तो ये काम किए थे कौन, जो है रेने Descartes किए थे, जो कि फ्रेंच मैथमेटिशियन है। आपको पता होगा कि वो आ, ए, कहा, ऐसा कहा जाता है कि मतलब पहले जो है वो बेड टाइम पे जब अपने बेड पे जो है रेस्ट कर रहे थे तो उस समय उनके दिमाग में इस तरीके से कैलकुलेशन चल रहे थे, तो उन्होंने जो है इसका जो है आ, नियम दिया। तो चलिए हम इसके बारे में स्टडी करते हैं, हमें उनसे कोई मतलब नहीं, ठीक है, क्योंकि हमारा काम है एग्जाम को निकालना, एग्जाम में अच्छा नंबर लाना, बस उससे मतलब है। तो ये हमारा क्या है, ये हमारा है एक्स एक्सिस। जो हमारा ये horizontal लाइन आ रही है इसको हम बोलते हैं एक्स एक्सिस, और जो हमारी ये vertical लाइन इसी तरीके से बन रही है हम ऐसा मान लेते हैं, ठीक, इसको हम क्या बोलेंगे, वाई एक्सिस, ठीक। वैसे जैसे इधर पॉजिटिव इधर निगेटिव, तो वैसे जब हम इस लाइन को ऐसे उठा के खड़ा करके यहाँ पर एक और काट दिए तो ये नीचे वो क्या आ गया, माइनस, सो ऑन, ऐसे चलेगा, ठीक है। तो ध्यान देना यहाँ पर हम इन दो perpendicular लाइन को रेफरेंस मानकर, मतलब एक संदर्भ मानकर, एक रेफरेंस मान करके, मतलब हम जो कुछ करेंगे इन्हीं के द्वारा, मतलब इनको हम अपना रेफरेंस मानेंगे, इनसे हम कितना दूर हैं, इस horizontal लाइन से कितना दूर हैं, हम इन्हीं को मान के अपने geometry को जो है स्टडी करेंगे। तो जिसका नाम हो गया क्या, coordinate geometry. मतलब ये दो perpendicular लाइन के द्वारा जो plane बन रहे हैं, जो इनसे हमें रेफरेंसेज मिल रहे हैं, उसके थ्रू जब हम इस geometry को अल्जेब्रिक रिलेशन बनाएंगे, मतलब एक्स वाई जेड इस तरीके से हम अलजेब्रा के फॉर्म में जब अपने geometry को स्टडी करेंगे तो इसे हम क्या बोलेंगे, coordinate geometry. तो चलिए coordinate geometry से हमसे ज़्यादा उसके डिफिनीशन से मतलब नहीं है, हम यहाँ पर देखते हैं कि आखिरकार ये हमें क्या क्या दे रहे हैं। ये जो एक्स एक्सिस है इसका नाम और एक नाम होता है जिसे हम बोलते हैं एब्सिसा। क्या बोलते हैं, एब्सिसा, एब ठीक, गलत हो तो आप उसे सही कर लेना, मतलब स्पेलिंग गलत हो बाकी नहीं, ठीक है। एब्सिसा को हम हिंदी में बोलते हैं भुज, क्या बोलते हैं, भुज, ठीक। और इसका नाम है ऑर्डिनेट, ऑर्डिनेट जिसको हम हिंदी में क्या बोलते हैं, कोटि, ठीक। सबको सब चीज़ जानना जरूरी है, ठीक है। हमको नहीं पता आपको क्या आता है, लेकिन हमारा उद्देश्य ये है कि हम आपको सबके सब चीज़ बताएं, ठीक है, ध्यान देना। तो भाई साहब जब ये कार्टी रेने Descartes जी इस तरह से काम कर दिए, तो ये जो आपको दो परपेंडिकुलर लाइंस दिख रही हैं, ध्यान देना, कोऑर्डिनेट मतलब दो परपेंडिकुलर लाइन के द्वारा जो geometry हम स्टडी कर रहे हैं, हम उसकी बात कर रहे हैं। ये दो परपेंडिकुलर लाइन, ये ऑब्लिक की बात नहीं करेंगे। ये ये क्या है, मान लो अगर ये एंगल हमारा क्या हो गया, लेस देन नाइन्टी डिग्री हो गया, तो ये ऑब्लिक एक्सिस कहलाएंगे। ये क्या कहलाएंगे, ऑब्लिक एक्सिस कहलाएंगे। अगर लेकिन यही एंगल हमारा, ये जो दो लाइनें हैं नाइन्टी डिग्री काट दी, तो उसको हम क्या बोलेंगे, रेक्टेंगुलर एक्सिस बोलेंगे। क्या बोलेंगे, रेक्टेंगुलर एक्सिस बोलेंगे, मतलब जो एक आयताकार पार्ट में से काट रहे हैं, ठीक है। तो ध्यान देना, तो हम इस समय इसकी बात नहीं करने वाले। हाँ, तो आप लोग सोच रहे होंगे कि जो दो हमारे परपेंडिकुलर लाइन होंगे उन्हीं के द्वारा, नहीं, हमारा काम है कि वो अपनी geometry में हम हम लोग एक बाउंडेशन, मतलब हमारे जो मैथमेटिशियन थे वो एक बाउंडेशन रखे कि नहीं, हाँ ये बात तो सत्य है कि ये जो लाइनें हैं ये परपेंडिकुलर होनी चाहिए, क्या है, ये परपेंडिकुलर होनी चाहिए, लेकिन इनको इस तरीके से एडजस्ट करो कि जो हमारी ये जो हमारी मतलब horizontal है, हमारी एक लाइन क्या होनी चाहिए, horizontal होनी चाहिए, और एक लाइन क्या होनी चाहिए, vertical होनी चाहिए, ठीक है। ये नहीं है कि वो सिर्फ, ध्यान देना, horizontal और एक हमारा क्या होना चाहिए, vertical, ठीक। ये एक दूसरे को परपेंडिकुलर काटें, लेकिन एक को हम नाम देंगे vertical, जो हमारी इस तरीके से हुई है। ये नहीं आप plane में गए और एक लाइन इस तरीके से काट दी और अब इसको दे दिए horizontal और इसको दे दिए vertical, ऐसा नहीं करना है। इनको वर्टिकली रखना है, इनको हॉरिजॉन्टली रखना है, ताकि आपको जो ये रेफरेंस मिल रहा हो, आपको जो है ये geometry स्टडी करने में थोड़ा आसान, मतलब आसान फील हो, ठीक है। ये नहीं कि आप उसे कॉम्प्लिकेट कर लें, तो ध्यान देना। तो ये जो हमारी खड़ी हुई लाइन दिख रही है, इसको हम और एक क्या नाम देंगे, vertical एक्सिस। क्या, vertical एक्सिस, ठीक। और इसी का एक और नाम देंगे क्या, horizontal axis, horizontal axis, ठीक। तो ध्यान देना, अब आपको दिख रहा है कि जब हम इस तरीके से दो लाइन किसी plane में ड्रा कर देंगे, मतलब दो परपेंडिकुलर लाइन किसी plane में ड्रा कर देंगे, तो ये लाइन क्या कर रहे हैं, उस plane को चार भाग में क्या कर रहे हैं, काट दे रहे हैं, चार भाग में डिवाइड कर रहे हैं भाई साहब, चार भाग, ठीक। तो हम उसके एक भाग को क्या नाम देंगे, क्वाड्रेंट देंगे। क्या देंगे, एक भाग को नाम क्या देंगे, क्वाड्रेंट देंगे, मतलब उस plane का एक बटे चौथाई भाग। क्या, एक बटे चौथाई भाग। तो इस plane को हम क्या नाम दे देंगे, सबके सब हमें पॉजिटिव दिख रहे हैं, प्लस प्लस दिख रहे हैं, तो हमने मान लिया कि यही हमारा क्या है, फर्स्ट क्वाड्रेंट है, मतलब मैथमेटिक्स ही मानेंगे, हमने नहीं माना, ठीक है। क्या है हमारा ये फर्स्ट क्वाड्रेंट, प्रथम चतुर्थांश, हिंदी वाले भाई, फर्स्ट क्वाड्रेंट। इसमें हमारे सारे नंबर्स के लोकेशन कैसे होंगे, प्लस प्लस, ध्यान देना, आप लोग से एक रिक्वेस्ट है, आप लोग लास्ट तक वीडियो देखें, ठीक है। उसके बाद अगर नहीं समझ में आता तो आप इसे स्किप कर सकते हैं, ठीक। ये क्या है दूसरा, इसको हम मान लिए सेकंड क्वाड्रेंट, ये क्या है सेकंड क्वाड्रेंट, ठीक। और इसमें आप देखेंगे कि हम करते क्या है, हमेशा पहले एक्स एक्सिस के लोकेशन को जो है प्लाट करेंगे, पहले एक्स एक्सिस वाले नंबर को हम प्लाट करेंगे, इसलिए हमारा यहाँ पर पहला एक्स एक्सिस को ही रेफरेंस में रखना है। तो आप देखिए इधर जो हमारा क्वाड्रेंट मिल रहा है इसमें हमारा एक्स एक्सिस कैसा है, हम उसे निगेटिव मान रखे हैं, ठीक। वाई कैसा है, पॉजिटिव है, साइन को भी इसी वक्त ध्यान में रखते चलते हैं। उसी प्रकार से ये हमारा क्या हो गया, थर्ड क्वाड्रेंट, क्या हो गया, थर्ड क्वाड्रेंट। आप बताइए इसमें पहला तो हमारा एक्स ही होगा तो तो निगेटिव दिख रहा है, दूसरा भी क्या है, निगेटिव है, वाई। यानी थर्ड क्वाड्रेंट में जो भी हमें नंबर्स मिलेंगे सब कैसे साइन के होंगे, निगेटिव साइन के होंगे, ठीक है। आइए फोर्थ वाला देखते हैं। इसमें भी हमें पहले एक्स को लेना है तो एक्स तो प्लस दिख रहा है, दूसरी बार वाई को लेना है वो माइनस दिख रहा है, ठीक। तो ये तो हो गया हमारे इस पूरे मतलब coordinate plane के बारे में, ये हमारा जो है पूरा पूरा डेफिनेशन हो गया। आइए अब आगे देखते हैं, इनको और ज़्यादा समझने की कोशिश करते हैं। तो आपको पता हो चुका है कि हमारे पास जो है दो तरह की एक्सिस होती हैं, ध्यान देना। हमारे पास कितने तरह की एक्सिस होती हैं, एक्सिस एक्सिस कितने तरह के होते हैं, दो तरह के होते हैं। कौन कौन से होते हैं, एक होता है हमारा रेक्टेंगुलर एक्सिस, देखिए थोड़ा सा आप लोग इसको ध्यान से देख लें क्योंकि ये बहुत जरूरी है, और एक होता है ऑब्लिक एक्सिस, ठीक। एक होता है रेक्टेंगुलर एक्सिस, एक होता है ऑब्लिक एक्सिस। ऑब्लिक एक्सिस क्या होते हैं, ऐसे एक्सिस जो जिनमें हमारे दो लाइन एक दूसरे को काट रहे हैं, लेकिन ध्यान देना उनके बीच जो एंगल बन रहा होगा ऑब्ट्यूज और एक्यूट होगा, मतलब नब्बे डिग्री नहीं होगा। जैसे ये देखिए, ये देखिए यहाँ पर जो हमारे एंगल है क्या है, लेस देन नब्बे डिग्री है, और यहाँ पर जो हमारा एंगल बन रहा है वो क्या है, ग्रेटर देन नब्बे डिग्री। तो इस तरीके से जब एक्सिस हमें मिलते हैं तो उनको हम बोलते हैं ऑब्लिक एक्सिस। तो हम जो पढ़ रहे हैं वो है coordinate geometry. Coordinate geometry मतलब हम perpendicular lines की बात कर रहे हैं। किसकी बात कर रहे हैं, दो perpendicular lines की। किसकी, टू perpendicular lines की बात कर रहे हैं। ध्यान देना, कोऑर्डिनेट टू perpendicular lines की हम बात करने वाले हैं, ठीक है। तो ध्यान देना, तो इनको तो हम यहाँ से डिस्कार्ड कर दिए, ये भाई साहब हमारे किसी काम के नहीं। आइए इनकी बात करते हैं। रेक्टेंगुलर एक्सिस मतलब ऐसे लाइंस जो एक दूसरे को किस नब्बे डिग्री काटे, नब्बे डिग्री काटने का मतलब ये हो गया कि वो दोनों एक दूसरे को नब्बे डिग्री के एंगल पर इंटरसेक्ट कर रहे होंगे। मतलब ध्यान देना यहाँ पर, अब वो लाइन हमारे किसी भी तरह से प्लाट किए जा सकते हैं किसी plane में। आप देखिए ये भी तो नब्बे डिग्री पे है, है कि नहीं है, ये भी है, ठीक। आप इनको जो है इस तरीके से भी प्लाट कर सकते हैं, ठीक, आप इनको जो है किसी और तरीके से चाहे प्लाट कर सकते हैं, ऐसे ला के ऐसे काट सकते हैं। ठीक, तो हमारे coordinate geometry में हम दो perpendicular lines को जो है लेंगे, लेकिन वो हमारे लाइंस ऐसे होने चाहिए कि एक लाइन हमारा क्या होना चाहिए, vertical होना चाहिए, लंबवत, मतलब इस तरीके से होना चाहिए vertical, और एक लाइन जो है हमारे इस, अगर हम खड़े हैं तो जो हमारा plane नीचे दिख रहा है उसके पैरेलल होना चाहिए, मतलब horizontal होना चाहिए। तो ये तो हमारे काम का नहीं है और ये भी हमारे काम का नहीं है। तो जो हमारे काम का है वो ये है कि हमारे रेक्टेंगुलर एक्सिस में जो हमारे दो perpendicular lines कटेंगे, तो एक को हम वर्टिकली रखने वाले हैं और एक को horizontal रखने वाले हैं, और इसी इसी लाइन के द्वारा जो plane बन रहा है उसको हम नाम देंगे क्या, कार्टेशियन plane. क्या नाम देंगे एक बार फिर से बोलिए, कार्टेशियन plane या रेक्टेंगुलर plane. ठीक है, ध्यान देना, तो ध्यान देना, तो ये हमारा क्या हो गया, कार्टेशियन plane. ठीक, और इसको हम क्या नाम रख दिए, horizontal axis, horizontal axis. ठीक, और इसका क्या नाम रख दिए, vertical एक्सिस। ठीक, और इसी का नाम है वाई एक्सिस, इसी का नाम है एक्स एक्सिस। तो अब अब देखो, और ये जो हमारा है ये क्या है हमारा रेफरेंस, मतलब आप अगर इन दोनों लाइनों को इस तरीके से अलग अलग कर दें तो ये यहाँ से आप वन टू थ्री प्लाट करें तो ये जीरो वाला पॉइंट है, minus one minus two minus three, वैसे यहाँ पर जीरो माइनस वन आप देख रहे हैं ना, तो ये क्या है हमारा origin पॉइंट है। तो इसका जो आप देखें यक्स के यक्स का भी ये जो लाइन horizontal थी उसका भी ये जीरो वाला था तो ये जीरो हो गया, और ये जो vertical लाइन बनी ये भी जीरो है तो ये जीरो हो गया। ठीक, इसलिए origin को हम इससे डिनोट करेंगे जीरो कामा जीरो से डिनोट करेंगे। ठीक, तो आपको एक बात ध्यान रखना है कि हमारा जो ये coordinate geometry है ये दो vertical lines के जो है बारे में स्टडी करेंगे। ठीक है, और इन्हीं को रेफरेंस मानकर हम अपने geometry को आगे बढ़ाएंगे। ये दोनों एक दूसरे को perpendicular काटेंगे, जो हमारा horizontal होगा वो horizontal एक्सिस, जो vertical होगा vertical एक्सिस कहलाएगा। इनके द्वारा जो plane बन रहा है उसको कार्टेशियन plane कहते हैं। ये जो है एक plane को चार पार्ट में डिवाइड कर रहे हैं, जिनको हम एक चौथाई हर एक का नाम रखेंगे, जो कि एक चौथाई पार्ट हो जा रहे हैं इस plane के, तो इसीलिए इसका नाम क्वाड्रेंट रख रहे हैं। क्वाड्रेंट का मतलब होता है चतुर्थ अंश, मतलब चतुर्थांश, मतलब किसी plane का एक बटे चौथाई भाग। ठीक है, तो ये फर्स्ट क्वाड्रेंट है, इसमें सारे नंबर पॉजिटिव रहने हो, चाहे वो horizontal हो चाहे vertical हो, तो इसलिए प्लस प्लस। दूसरे वाले में हमारा horizontal negative vertical positive minus plus. तीसरे वाले में दोनों निगेटिव माइनस माइनस। थर्ड है, ये क्या है, फोर्थ क्वाड्रेंट है, यहाँ पर लिख लेना, हम भूल गए हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, फोर्थ क्वाड्रेंट। ठीक, तो इस तरीके से जो है हम इसको स्टडी करने वाले हैं। ठीक, तो आशा करते हैं कि आपको जो है ये इंट्रोडक्शन वीडियो समझ में आया है। आइए थोड़ा सा हम इनके पॉइंट्स को कैसे प्लाट करेंगे उनको देख लेते हैं। फिर कल से हम जो है अपना इलेवेंथ का टॉपिक जिसका नाम है स्ट्रेट लाइन उसको स्टार्ट करेंगे। यहाँ पर जैसे अगर हम किसी भी पॉइंट को, ध्यान देना, किसी भी पॉइंट को इन plane पे प्रेजेंट करना चाहें तो कैसे करेंगे। जैसे हम आपको कहते हैं यहाँ पर रिप्रेजेंट करिए थ्री कामा फोर थ्री, हम इन दो लाइनों के रेफरेंस से जो है एक दूसरे के पॉइंट को प्लाट करें। इन दोनों लाइनों की इन दोनों लाइनों के रेफरेंस से हम एक दूसरे के पॉइंट को एक दूसरे के पॉइंट को प्लाट करेंगे। तो बात को समझना, यहाँ से देखना, वाई एक्सिस से मेजरमेंट करेंगे किसको, एक्स एक्सिस के पॉइंट को। यहाँ पर देखना वाई एक्सिस से कितनी दूर चले हम, ये हमें क्या है, थ्री है, ये थ्री है कैसा, प्लस है, तो हमको किस डायरेक्शन में जाना है, प्लस वाले में जाना है। तो वाई एक्सिस से आपको कितना दूर चलना है, तीन यूनिट चलना है, तो आपको ऐसे आना है तीन यूनिट, ठीक। उसके बाद एक्स एक्सिस से डिस्टेंस नापना है किसको, वाई वाले वैल्यू को, ठीक है, एक्स एक्सिस से वाई के वैल्यू को देखना है। तो यहाँ पर ये कैसा है, प्लस फोर है, तो ऊपर जाएंगे कि नीचे जाएंगे, ऊपर जाएंगे, प्लस फोर हमें कहाँ मिल रहा है, ऊपर मिल रहा है। तो जहाँ पे आप आए हैं इस थ्री से, आप यहाँ से अब क्या करिए, फोर यूनिट ऊपर जाइए, तो ऐसे आना है, मतलब यहाँ से ऐसे, ठीक, ये रहा। अब वाई एक्सिस से कितने डिस्टेंस पाए थे, तीन यूनिट पे आए थे, तो इनको यहाँ पे प्लाट कर दिए थ्री कॉमा फोर, पहले एक्स फिर वाई। जैसे हम आपसे कहें माइनस थ्री कामा टू, इनको प्लाट करें, तो यहाँ पर आप देखिए एक्स कैसा है, निगेटिव है, तो वाई एक्सिस से किधर आएंगे, तीन यूनिट आएंगे, लेफ्ट साइड आएंगे। तो यहाँ से देखना वन टू थ्री, तो ये हमारा हो गया एक्स का। अब इस एक्स एक्सिस, ध्यान देना, अब वाई कितना चलना है, दो यूनिट चलना है, तो एक्स एक्सिस से किधर जाएंगे, दो यूनिट जाएंगे, कहाँ जाना है, ऊपर जाना है कि नीचे, तो यहाँ से पता चलेगा कि इसका साइन क्या है। तो टू का साइन कैसा है, प्लस है, तो हमें क्या करना है, इस एक्स एक्सिस से दो यूनिट ऊपर जाना है। तो आप जब इस तरीके से वाई एक्सिस से एक्स की वैल्यू निकाल लेना, तो जहाँ पे पहुँचे वहीं से वहीं से आप दो यूनिट क्या करेंगे, ऊपर चले जाएंगे। ये देखिए ये रहा हमारा दो यूनिट, ये तो ये हमारा पॉइंट क्या हो गया। अब इसको आप मिला सकते हैं, तो माइनस थ्री कामा टू। इस तरीके से बहुत सारे पॉइंट है, तो हम आपको दे देते हैं, इन सारे पॉइंट को आप लोग प्लाट करना। प्लाट क्या करना है, आप अपने आप से जो है, अपने मन से जो है कॉपी में इस तरह से बना लीजिए और बहुत सारे पॉइंट को प्लाट करिए। और हमारी बातों को याद रखिए, हमेशा एक्स की वैल्यू को वाई एक्सिस से रेफरेंस लेंगे, वाई एक्सिस से देखेंगे कितनी दूर पे हमें एक्स की वैल्यू मिल रही है, वाई एक्सिस की वैल्यू क्या करेंगे, जब हम उस एक्स एक्सिस की वैल्यू को पता कर ले जहाँ पे आ रहा हो वाई एक्सिस से, तो वहीं से हम देखेंगे कि वाई वाली वैल्यू हमें ऊपर जाना है नीचे जाना है, तो साइंस पता करके उसको प्लाट करेंगे। इस तरीके से आप बहुत सारे पॉइंट्स को प्लाट करें, प्रैक्टिस करें, क्योंकि अब हम कल क्लास इलेवंथ की नए टॉपिक जिसका नाम है स्ट्रेट लाइन को स्टार्ट करेंगे। उसमें हम डिस्टेंस फार्मूला पढ़ेंगे, सेक्शन फार्मूला पढ़ेंगे, बहुत सारे लाइंस के प्रकार पढ़ेंगे, लाइन के बीच में इंटरसेक्शन, लाइन के बीच में एंगल्स जो बने उनको पढ़ेंगे, यहाँ तक कि हम बहुत सारे लाइन के बारे में स्लोप को कैसे फाइंड करते हैं, इन सब चीज़ों के बारे में सीखेंगे, ठीक है। उसके बाद स्ट्रेट लाइन खत्म होगा, फिर हम स्टार्ट करेंगे कोनिक सेक्शन। कोनिक सेक्शन दो हमारे कोन होते हैं, जो हमारे कोन होते हैं, अगर हम दो कोन को उनके एक्सिस के अनुसार अटैच करके काटे तो हमें पैराबोला, हाइपरबोला, इलिप्स वगैरह मिलते हैं। अगर हम उसके बॉटम से काट दें, सब उसमें एंगल का मेजरमेंट होता है, किस एंगल से हम उनको काट रहे हैं। अगर हम उनको बॉटम से काट देते हैं तो हमें सर्कल्स मिलते हैं। तो इस तरीके से हम आगे स्टडी करेंगे। तो आज के लिए इतना ही, thank you.